इस्तरी गलत रास्ते पर चली जाती है तो उसे वापस सही रास्ते पर कैसे लाई जाता है जिन इस्तरीों का मन दूसरे पूरुशों में चला जाता है उस इस्तरी में पूरुशों को क्या करना चाहिए ताकि आपकी इस्तरी आपको छोड़कर कभी दूसरे पूरुश के पास तो इसको समझने के लिए सुनते हैं एक छोटी सी कहानी किसी सहर में एक लड़की रहती थी उसके माता पिता ने उसका विवा एक गाह में रहने वाले एक अनपड गवान लड़के से कर दी इस बात को जानकर उस लड़की को बड़ा दुख हुआ उस लड़की को वह लड़का बिलकु भी पसंद नहीं था कहां तो वह सहर की रहने वाले लड़की और उसे एक अनपड और गवान लड़का पती की रूप में मिल गया था वह स्वेम बहुत पड़ी लिखी थी इसलिए उसे यह सब पसंद नहीं आया अब वह लड़की अपने ससुराल में आई और उसका पहला दिन था दिन भर घर का काम किया और जब शाम को खाना खाकर सोने के लिए कमरे में चली गई वहाँ जाकर अपने प्रेमी से हस हस कर बाते करने लग गई थोड़ी देर बाद उसका पती उससे मिलने के लिए कमरे में आया जो अनपड और कवार था अब जैसे ही वह कमरे में आया तो उसे देखकर उसकी पतनी दूसरी तरफ मूर फिर लेती है और अपने पती से कहने लगती है तुमने मेरे पास आने की हिम्मत कैसे की अगर तुमने मुझे छोने की कोजिस भी की तो मैं यही पर इसी शन अपने प्राण त्याग दूंगी मैं हाँ जोड़कर निवेधन करती हूँ तुम यहां से चले जाओ और कहीं दूसरी जगे पर जाकर सो जाओ मुझे अकेली छोड़ दो अब उसकी यह पास उनकर उसका पती वहां से चुक्चाप चला जाता है क्योंकि वह सीधा साधा और एक सज्जन आदमी था फिर वह आंगन में आकर सो गया अब इस परकास से पूरी रात कुजर गई परन्तो वह उसकी पत्नी के कमरे की तरफ नहीं गया और इधर वह पत्नी पूरी रात अपने प्रेमी से बाते करती रही अब उसका पत्ती अनिक परकार के फल और मिठाईयां लेकर आता था और इधर वह गमंडी पत्नी खाने के चीज तो ले लेती थी लेकिन उसे अपने पास एक मिनट भी नहीं बेटने देती थी लेकिन गर के सबी लोग उसके साथ अच्छा बरताव करते थे उस लड़की की सासुमा उसके अच्छे तरसे देखवाल करती थी और अपने हाथों से बोजन बनाती थी लेकिन वह घमंडी लड़की दिन रात बस अपने प्रेमी के ख्यालों में खुई रहती थी उस लड़की की सासुमा को यह जब पता था कि वह उसके बेटे से बात नहीं करती है और उसको पास में बेटने तक नहीं देती है फिर भी उसने अपने बहु से कुछ नहीं कहा वह लड़की तो यहीं चाती थी कि किसी तरह से उसके पती से और उसके सासुमा से लड़ाई जगड़ा हो जाए और वह उस घर से निकल कर चली जाए हर समय वह अपने पती को नफरत बरी नजरों से देखती थी और अपने सासुमा को उल्टे और कड़वे बोल बोलती थी इसके बावजू भी उसका पती और उसके सासुमा उसे कुछ नहीं कहते थी अवह लड़की अपने प्रेमी से कहने लगी अब मैं तुम से विवाय करना चाती हूँ मैंने इस घर से रिस्ते नाते तोड़ने के लिए कई बहाने डूंड़े लेकिन कोई भी मुझे कुछ नहीं कहता है मैं तो दिन रात नहीं सोचती हूँ कि किसी बहाने इनसे लड़ाई जगड़ा हो जाए और इसी बहाने रिस्ता तोड़कर मैं हमेसा के लिए तुमारे पास चली आओं और ऐसा कोई मौका ही नहीं मिल रहा है अब तुम ही बताओ मैं तुमारे पास केसे आओं तो वह लड़का कहता है मैं भी यहीं सोचता हूँ मेरे मर में भी ऐसे ख्याल आते हैं कि तुम मेरे पास हमेसा हमेसा के लिए आ जाओ भला कब तक तुम मुझसे छुप छुप कर मिलती रहोगी तुम एक काम करो तुमारे पास में जो कुछ भी पेसे हो तुम उन पेसो को लेकर मेरे पास चली आओ हम कल ही इस गाउं को छोड़ कर कहीं दूर चले जाएंगे लड़की कहने लगी मेरे पिताजी ने दहेज में दो लाक नगत और कुछ कहने दिये थे वहें मेरे पास ही रखे हुए हैं और मुका मिलते ही मैं इन्हें लेकर तुम्हारे पास चले आऊंगी ये सुनकर वहें लड़का बहुत खुस हुआ और उसने कहा कल ही तुम हाँ से चली आना अब दूसरा दिन हुआ और सैयोंग से उस दिन उस लड़की का पती गर पर ही था उसकी चुट्टी थी उस दिन वहें काम पर नहीं गया अपने पती को घर पर देखकर वहें लड़की बड़ी कुस्ते में हुई और सोचने लगी आज यह यही पर रहेगा तुम्हें अपने प्रेमे के पास कैसे जाऊंगी इसके होते वे गहने और उपे कैसे निकाल पाऊंगी अवल लड़की किमाड बंद करके कमरे के अंदर गुमसुम होकर बैट गई इधर उसका पती उसके लिए खाना लेकर आया तो देखा कि कमरे के किमाड बंद है तो उसके पती ने और उसके सासुमा ने आवास लगाई कि किमाड खोलो हम तुम्हारे लिए खाना लेकर आये ह खाना खालो तब उस लड़की ने अंदर से कुछ जबाब नहीं दिया। फिर दोबारा किवाण खटखटाने पर उसने किवाण खोला और बोजन की थाली ले ली। फिर उसका पती और सासुमा दोनों वापस दूसरे कमरे में खाना खाने के लिए चले गए। खाना खाकर उसका पती बाजार में चला गया और सासुमा खेट पर चली गई। इदर वह लड़की अलमारी खोल कर उसमें से रुपए और गहने निकालने लगती है। तो वह देखती हैं उस अलमारी में एक डायरी लिखे हुई थी। वह सोचे लगी इस डायरी में ऐसा क्या है तो वह डायरी खोल कर देखती है। तो उसमें लिखा हुआ था। हिप रिये में तुम्हारे बारे में सब कुछ जानता हूँ। तुम्हारे पिता जी ने मुझे सब कुछ पहले से ही बता दिया था। उन्होंने बताया कि मेरी बेटी एक आवारा लड़के के चक्कर में पड़ी हुई है। तो मेरी बेटी से विवाय करके मेरी लड़की की जिन्दगी बचा लो मैंने तुम्हारे पिता जी के बार बार विंती करने पर तुम से विवाय किया था ऐसा करके मैं तुम्हारे नजरों में एक अच्छा पती तु नहीं बन पाया लेकिन हाँ मैं तुम्हारे पिता जी का का विचार भी बना लिया और जब भी तुम जाओ तो रुपए और तुम्हारे गहने ले जा सकती हो और मैं तुम्हें नहीं रुकूंगा आखिर मैं तुम्हारे नजरों में एक गवार हूँ और मैं तुम्हें यहां केद करके ओर नहीं रखना चाहता अब मैं नहीं चाहता हूँ कि तुम यहाँ पर घुट-गुट कर जीओ मैंने तला के कागज तयार करवा कर अपने हस्ताक्षा करके इसी डायरे में रखती है अब तुम उन कागजों पर अपने हस्ताक्षा करके जा सकती हो और फिर तुम अपने प्रेमी से विवाय कर सकती हो अब मुझे कोई आपते नहीं है और मैं यह भी जानता हूँ कि तुम मुझे बिल्कुल भी प्रेम नहीं करती हो इसलिए तुमने मुझे अपने पती के रूप में स्विकार नहीं किया मैं चाहता तो तुम्हारे साथ में जबर्दस्ती भी कर सकता था क्योंकि तुम मेरी पत्नी हो और मुझे कौन रो सकता था लेकिन मैं तुम्हारे प्रेम को जीतना चाहता था और मैं यह भी जानता हूँ तुम्हारे दिल में अब मेरे लिए कोई जगए नहीं बची है प्रिये मुझे इस बात का दुक रहेगा तुम जहां भी जाना चाहती हो जा सकती हो लेकिन मेरी एक बात याद रखना अगर पविशे में यदि तुम पर कोई भी परेशानी आए तो उस समय तुम अपने गवार पती को एक बार याद जरूर कर लेना मैं तुम्हारी किसी भी परस्तिती में साह देने के लिए तैयार हूँ उस दाइरे में लिखी हुई बातों को पढ़गर उस लड़की के आँकों में आसुआ गए और उसके दिल में अपने पती के प्रती प्रेम जाग उठा अवे लड़के अपने पती के बारे में सोजें लगी कि मेरा पती तो मुझे इतना चाहता है कि मेरी खुशी के लिए उसने इतना बड़ा त्याग किया मेरे पिता की इज़्जत के लिए और मेरे लिए वह सब कुछ हस्ते हस्ते बर्दास्त करता रहा आखिर कितना बड़ा रिदय है उसका पतनी के ऐसे कुछ कर्म को देकर दुनिया का कोई भी पती चुपचाप नहीं बेड़ सकता लेकिन मेरा पती सब को सहन करता रहा मैं कितने बड़ी मुर्ख हूँ जो ऐसे पती को छोड़कर उन पेसो के लालची के बहेकावे में आकर उसके साथ जाने के लिए तयार हो गई हूँ वह तुसरी पेसो के लिए मुझे जुटा प्यार करता है लेकिन यह मेरा पती ऐसा नहीं है इसने आज तक मुझे से एक रुपए भी नहीं मांगा है फिर उस लड़की के सब कुछ समझ में आ जाता है और वह अपने प्रेमी को हमेशा के लिए बूल कर अपने पती और सासुमा के साथ रहने के लिए तयार हो जाती है फिर वह अपने पती और सासुमा के पास जाकर माफि मांगने लगती है और अगले दिन से घर का सारा काम काज करने लग जाती है और अपने पती के साथ रहने लग जाती है वह लड़की अपने पती के प्रेम और नमरता के कारण वापस सही रास्ते पर आ गई वीडियो अच्छा लगे तो लाइक से सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा ओके थैंक्यो औरिवन